हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ फ़राह खान, आपका स्वागत करती हूँ Chatpata Safar में। आज हम बनाएंगे कुछ थोड़ा सा इंटरेस्टिंग, जो कि है नाश्ते में बहुत जल्दी बनने वाली रेसिपी, जिसका नाम है एग कट ऑमलेट ब्रेड। हम बनाएंगे ऑमलेट ब्रेड थोड़े डिफरेंट तरीके से पर, और वो फटाफट मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट के लिए तैयार भी हो जाएगा जल्दी से। देखिए आइए हम इसको किस तरह से बनाएंगे, उसकी आइटम्स हम देखते हैं, हमें क्या-क्या सामग्री चाहिएगी उसके लिए। हम, हमें चाहिएगा हरा धनिया, ह-, हरा धनिया, प्याज, नमक, लाल मिर्च, ज़ीरा और ऑयल थोड़ा सा, और अंडे, और तीन से चार ब्रेड। ये देखिए हमने बारीक धनिया काट कर उसको तोड़कर बारीक काट कर धोकर रख लेंगे एक साइड पे। फिर उसके बाद हम चॉप्ड करेंगे ऑनियन को बिल्कुल बारीक बारीक। हमने चॉप ये कटर से इसको काटा है। इसके बाद हमने तीन अंडे लिए हैं, इसको हम फोड़कर एक बाउल में निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से हमने इसको फोड़कर एक बाउल में इकट्ठा कर लिए हैं तीन अंडे, ताकि क्या बैटर तैयार रहेगा तो आपके ऑमलेट्स फटाफट बनेंगे। हमें बार-बार फोड़ कर बार-बार तैयार करने की ज़रूरत नहीं है ऑमलेट का मसाला। देखिए इस तरह से हमने तीन ऑमलेट फोड़ कर निकाल लिए हैं। अब उसके अंदर हम नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। यह हमने हाफ चम्मच एक पिंच लाल मिर्च डाली है। हम ग्रीन चिली यूज़ नहीं कर रहे हैं, इसलिए हम एक पिंच और डालेंगे लाल मिर्च। इसके बाद हमने हाफ चम्मच ज़ीरा डाला है। अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल एक जैसा बैटर हो जाना चाहिए अंडों का। देखिए बिल्कुल एक जैसा, एक सा अच्छा फ्लफ़ी सा हो जाएगा। हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमने इसको मिक्स कर लिया। उसके बाद हम इसके अंदर जो हमने प्याज काटी थी बारीक बिल्कुल खचका, वो डालेंगे, और जो हमने धनिया कट कर रखा है वो डालेंगे। देखिए इस तरीके से। अब हमारा फ्राई पैन हम गर्म होने के लिए रखेंगे, और ये धनिया और प्याज को भी हम अच्छे से बारीक जो हमने काट कर डाला है ऑमलेट के अंदर, पेस्ट के अंदर, वो उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और एक साइड पे हमारा तवा या फ्राई पैन जिसके अंदर हम ऑमलेट बना रहे हैं वो पहले से प्री हीट होने के लिए रख देंगे। देखिए हमारा फ्राई पैन प्री हीट हो चुका है, इसलिए हमने उसके अंदर थोड़ा सा ऑयल डाला है। ऑयल स्प्रेड करके अब हम ये ऑमलेट का जो बैटर है वो डालेंगे। ये डालकर हम इसको अच्छे से फैला देंगे, क्योंकि हमें इसके अंदर ब्रेड अंदर डालनी है, तो हमें जितना बड़ा ऑमलेट बना सके उतना बड़ा बनाना है। देखिए हम इसको अच्छे से फैलाएंगे बिल्कुल, और थोड़ा सा चम्मच से लेवल में करेंगे, जैसे ये हमारा बिल्कुल अच्छे से नहीं, थोड़ा सा रह गया है तो हम इसको चम्मच से फैला देंगे प्रॉपरली कि चारों तरफ से एक लेवल में रहे। अब हम इसको थोड़ा सा पकने देंगे, एक साइड से अच्छे से पक जाएगा। जब ये जब हमें लगेगा ये थोड़ा सा ड्राई हो रहा है दूसरी साइड से, तो हम इसके अंदर ब्रेड रखेंगे। एक ब्रेड रखा है हमने, जिसके ऊपर हमने बटर या घी आप कुछ भी स्प्रेड कर सकते हो, उससे अच्छा टेस्ट आएगा। ये देखिए फिर इस तरीके से हम तवीथे की मदद से पलटना जो भी आप कहते हैं, उसकी मदद से हम इसको इस तरह से पैक करेंगे चारों तरफ से। देखिए किस तरह से धीरे धीरे हमें वन बाय वन चारों तरफ से हमें इसे पैक करना है। अब इसको हम फिर पलटेंगे। एक साइड से ये अच्छे से पक चुका है ऑमलेट बिल्कुल। ये देखिए अब हम इसको तवीथे की मदद से दूसरी तरफ से पलटेंगे, दूसरी तरफ से भी सेकेंगे। देखिए ये एक तरफ से हमारा बिल्कुल लाइट गोल्डन ऑमलेट बिल्कुल बन के तैयार है। ये है तो ब्रेड ऑमलेट, पर नए तरीके से हम इसे बना रहे हैं। देखिए इस तरीके से, और ये हमारा बिल्कुल टेस्टी नाश्ता तैयार है। आपके घर कोई गेस्ट आए हों, बच्चों को भी थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लगेगा। इसी तरीके से हम बचे हुए बैटर का दूसरा भी दूसरा भी ब्रेड तैयार कर सकते हैं, ऑमलेट ब्रेड। ये देखिए हम दूसरा बना रहे हैं। अब इसी तरीके से ये इसके अंदर हमने ब्रेड रख दिया है, जब एक साइड से थोड़ा सा पक चुका है। देखिए अब उसको हम फोल्ड करेंगे। किस तरह से फोल्ड करेंगे ये देखिएगा, वन बाय वन फोल्ड करना है आपको। देखना है कि हल्का सा पक चुका है और फिर उसके बाद चारों तरफ से फोल्ड करके देखिए ये हमारे दो ब्रेड ऑमलेट तैयार हैं। अब इसको हम सर्विंग प्लेट में लेंगे। देखिए ये हमारा इस तरीके से जो साइड से ऑमलेट था वो हमने थोड़ा सा कट कर दिया है, साइड से जो निकल रहा था उसको कट करके बिल्कुल चौरस पीस में हमने ले लिया है इसको। ये हमारा ब्रेड ऑमलेट तैयार है। अब इसको हम सर्व करेंगे सॉस के साथ। आप चाहें तो ग्रीन चटनी के साथ, शेज़वान सॉस के साथ भी आप इसको सर्व कर सकते हैं। देखिए इस तरीके से। अब इसको पूरा पूरा खाने में तो मज़ा नहीं आएगा, हम इसको टू पीस में करेंगे। आप चाहें तो इसे फोर पीस में भी कट कर सकते हैं, पर हम इसे टू पीस में कट करेंगे। जिस तरह से हम सैंडविच कट करते हैं, देखिए हम इसको कट कर देंगे। नाइफ़ की मदद से हमें हल्के से डीप प्रेस करके कट करना है। और आप मेरा माने तो बूढ़ा चाकू बिल्कुल यूज़ ना करें, जो बिल्कुल तेज़ हो वो चाकू यूज़ करें ताकि फट से कट जाए हमारा ऑमलेट ब्रेड, ताकि वो थोड़ा सा ऐसा आ तिरछा ना कटे, सीधा सीधा कटे। देखिए इस तरीके से इस तरह से हमने कट कर लिया है इसको। ये ये देखिए हमारा ब्रेड और ऊपर से ऑमलेट कितना बढ़िया लग रहा है, बिल्कुल एकदम टेस्टी टेस्टी वाला। आहा हा, मज़ा आ रहा है, खाने का मन कर रहा है मेरा तो। पर अभी फ़िलहाल तो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, उसके बाद मैं यमी सा इसको टेस्ट करूँगी कि कैसा लगता है ये। देखिए इस तरीके से हमने इसको सर्व किया है ऑमलेट ब्रेड के साथ। आप भी इसे बनाकर ट्राई कर कर देखिए आपको कैसा लगा ये वीडियो, हमारा रेसिपी कैसी लगी। आप हमारा वीडियो ज़रूर लाइक करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। Thank you for watching.